Hello future teachers, welcome to our channel Become Teacher. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे और बहुत दिनों से वेट कर रहे हैं कि रिजल्ट D.El.Ed एंट्रेंस का कब आएगा, ठीक है। तो 2024 के लिए जो आपका रिजल्ट है वो कब तक आएगा, हम लोग आज के सेशन में उस पर बात करेंगे। साथ ही साथ आप लोगों ने कहा था कि मैम Science/Arts/commerce का अलग-अलग Cut off बता दीजिएगा, क्योंकि थोड़ा सा वेरी करता है सब्जेक्ट के अनुसार D.El.Ed में Cut off, तो उस हिसाब से आज हम लोग Cut off पे बात करेंगे। साथ ही साथ आपका आंसर की कब तक रिलीज़ हो सकता है, संभावना कब तक है और फिर रिजल्ट कब तक आएगा, साथ ही साथ काउंसलिंग की प्रक्रिया कब से शुरू होगी और फिर काउंसलिंग के हिसाब से जब आप एडमिशन कराने जाओगे documemts क्या-क्या लगेंगे, ये बहुत ज़रूरी पार्ट है आपको documemts वाला, तो इसको ज़रूर देखिएगा कि कौन-कौन से आपको documemts अभी से रेडी करवा लेने हैं ताकि आपके एडमिशन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब यहाँ पे bihar deled entrance 2024 जो बच्चे एंट्रेंस दे चुके हैं उनके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है कि जो भी बच्चे अपनी अपनी कैटेगरी, जैसे जो अनरिजर्व कैटेगरी यानी जनरल से है, ईडब्ल्यूएस से है, बीसी वन से है या ईबीसी से है या एससी एसटी कैंडिडेट है या फिर पीएच कैंडिडेट है, जो भी बच्चे हैं ना वो आप लोग देखिए Cut off पे विशेष आप लोगों का ध्यान होना चाहिए और ये अप्रॉक्स Cut off मैं आपको थोड़ा बहुत बताऊँगी। तो देखो सबसे ज़्यादा जो Cut off जाता है वो साइंस में ही जाता है और अनरिजर्व कैटेगरी का जाता है। फिर भी बहुत ज़्यादा हाई हम नहीं कहेंगे क्योंकि देखो सब बच्चे एग्ज़ाम देते हैं और हर तरीके के बच्चे एग्ज़ाम देने जाते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि बहुत ज़्यादा ही हाई Cut off हो जाएगा, ऐसी बात नहीं है। हर साल के मुकाबले आप कहेंगे तो 1 से 5 नंबर तक Cut off इधर उधर होता है, बाकी नहीं। तो देखिए पिछले साल से कम नहीं बल्कि अधिक बढ़ने की ही संभावना है, लेकिन साइंस में 85 प्लस जिनका भी नंबर है वो गवर्नमेंट कॉलेज उनको मिल सकता है, ऐसी चिंता करने की कोई बात नहीं है क्योंकि 85 नंबर लाना भी बहुत इजी नहीं है, ठीक है। जो बच्चे अच्छे से तैयारी करेंगे उन्हीं के इतने नंबर आ सकते हैं। बाकी बहुत लोग हैं जो अच्छा मार्क्स भी लाए हैं, बहुत लोग हैं जो एवरेज मार्क्स भी लाए हैं। तो ये जो है ना ये गवर्नमेंट कॉलेज के लिए मैं Cut off बता रही हूँ, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज के लिए। और बाकी अगर मैं बता दूँगी लास्ट में कि जो भी पासिंग मार्क ला रहे हैं, है ना, हर कैटेगरी से, उनको भी प्राइवेट कॉलेजेस मिलने के चांसेस रहते हैं, तो वो सीट के अनुसार संभव है। तो उस सब पे हम लोग बाद में बात करेंगे। तो यहाँ पे Cut off पहले देख लेते हैं। तो आपके साइंस के जो Cut off है 85 प्लस जिनके भी हैं या थोड़े से 85 के अप्रॉक्स में है, जैसे 80 प्लस हैं, 82 है, 83, तो उनको भी असुरक्षित होने की ज़रूरत नहीं है। उनके आसपास वाले लोगों को ज़रूर अपने चॉइस फिलिंग में सरकारी कॉलेज हम लोग डालने की सलाह देंगे। जब आएगा चॉइस फिलिंग का उस टाइम हम लोग आपको गाइड करेंगे। यहाँ पे जो आर्ट्स वाले बच्चे हैं ना, उनका 80 बहुत हो गया है ना, क्योंकि आर्ट्स से बच्चे कम जाते हैं, लेकिन हाँ फिर भी आर्ट्स में भी अच्छी खासी भीड़ देखने को मिलती है। तो जो 80 के अप्रॉक्स है आर्ट्स वाले बच्चे जनरल कैटेगरी के, वो अपने आप को यहाँ पे सुरक्षित रखेंगे। और जो commerce वाले स्टूडेंट है वो 78 के अप्रॉक्स है, तो वो भी अपने आप को सुरक्षित रखेंगे। बात रही ई डब्ल्यू एस की, तो ई डब्ल्यू एस का Cut off थोड़ा सा नीचे जाता है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा। हम कहेंगे यहाँ पर कि जो अठहत्तर है ना, अठहत्तर प्लस है, मेल फीमेल दोनों की बात करें तो फीमेल का थोड़ा कम ही जाएगा, लेकिन फॉर्म जो है वो फीमेल्स की तरफ से भी अब ज़्यादा ही अप्लाई हो रहे हैं। तो मैं अग बहुत ज़्यादा वेरिएंट नहीं कहूँगी कि मेल और फीमेल के Cut off में रहेगा। तो मेल और फीमेल दोनों अपने आप को अठहत्तर के करीब ई डब्ल्यू एस में ला रहे हैं या सेवेंटी फाइव तक भी ला रहे हैं, तो साइंस में सुरक्षित समझेंगे, आर्ट्स में पचहत्तर तक के बच्चे सुरक्षित समझेंगे और commerce में आपका जो ई डब्ल्यू एस के बच्चे हैं वो सत्तर तक भी आ जाएं तो हो सकता है उनका एडमिशन आराम से हो जाएगा, ठीक है। बात करें बी सी वन की, तो थोड़ा सा ई डब्ल्यू एस से थोड़ा सा हाई रहता है, यानी कि हम अस्सी कहें तो अस्सी के करीब में जो बी सी वन के बच्चे हैं उनका नंबर आ रहा है साइंस में, तो ये उनके लिए अच्छी बात है। साथ ही साथ आर्ट्स में अगर हम बात करें तो पचहत्तर के अप्रॉक्स नंबर है और commerce में सत्तर के या फिर बहत्तर कहेंगे, बहत्तर के आसपास में जो नंबर है उनका बिल्कुल अ, संभावना है कि सरकारी कॉलेज में एडमिशन हो सकता है। ई बी सी की Cut off थोड़ा सा नीचे जाती है, है ना, तो हम इसकी बात करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा तो नीचे नहीं जाएगी, हाँ, लेकिन आप ई डब्ल्यू एस के अकॉर्डिंग ही इसको भी रख सकते हैं, यानी कि पचहत्तर या अठहत्तर तक इसका Cut off रह सकता है साइंस वालों के लिए। साथ ही साथ अगर हम आर्ट्स वालों की बात करें तो आर्ट्स वालों में सेवेंटी के आसपास ई बी सी कैटेगरी से आपका एडमिशन हो जाएगा और commerce वाले में तो इससे भी थोड़ा सा कम ले लीजिए, अड़सठ के अप्रॉक्स में ई बी सी वालों का एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। बाकी एस सी एस टी में बात करें तो एस सी एस टी में थोड़ा सा और Cut off डाउन जाएगा। एस सी और एस टी में एस टी का और Cut off डाउन जाता है, लेकिन हम दोनों को अप्रॉक्स में लेके चले तो सेवेंटी प्लस जिन भी बच्चों के नंबर आ रहे हैं एस सी एस टी में या सेवेंटी के अकॉर्डिंग उनका साइंस से एडमिशन हो जाएगा। commerce में अगर हम बात करेंगे।
तो commerce में जिन भी बच्चों का सेवेंटी टू तक मार्क्स आ रहा है, सॉरी आर्ट्स का ये है, आर्ट्स में सेवेंटी टू तक जिन बच्चों का आ रहा है सही है, और पैंसठ जिन commerce वाले बच्चों का एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो पैंसठ प्लस पे उनका एडमिशन हो जाएगा सरकारी कॉलेज में। बाकी पीएच कैंडिडेट का Cut off सबसे लो रहता है, तो हम बात करेंगे कि अगर इसमें आपका पैंसठ प्लस है, है ना, और आर्ट्स वालों में सिक्सटी प्लस है, और अगर हम बात करें commerce वाले सेक्शन में तो यहाँ पर भी सिक्सटी ही रखेंगे या फिफ्टी एट तक रखेंगे। इतना अगर आ रहा है तो आपके भी एडमिशन होने के चांसेस अच्छे खासे हैं। ये अप्रॉक्स है, है ना, इसके आजू बाजू अब तीन चार नंबर है तो अपने आप को सुरक्षित ही मानिएगा, ऐसा नहीं है कि कम हो जाएगा तो हम फेल हो जाएंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो एक बार आप फिर से Cut off देख सकते हैं सबका, अनरिजर्व का, आर्ट्स Science/Arts/commerce का, है ना, सब B C one, B C two, E B C और सॉरी बी सी वन यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं बी सी टू यहाँ पे लिखना चाहती थी, ठीक है, बी सी टू, क्योंकि यहाँ पे ई बी सी मैंने लिख दिया है, तो ये बी, बी सी टू मैंने लिख दिया है, इसको आप लोग सुधार लीजिएगा, ठीक है, बी सी टू के लिए वो Cut off है। अब बात करते हैं आंसर की कि बहुत बच्चों का यही क्वेश्चन है कि रिजल्ट कब तक आएगा। देखिए रिजल्ट कब तक आएगा उसके पहले आपका आंसर की आएगा, जब तक आंसर की आएगा तभी उसके बाद ही आप रिजल्ट की संभावना कीजिएगा। तो पहले तो आप वेट कीजिए कि आयोग की तरफ से आंसर की का जल्दी से नोटिस आ जाए। तो देखिए आंसर की और रिजल्ट में ज़्यादा दिन का फ़र्क देखने को नहीं मिलता है, एक बारी आंसर की आ जाए तो आपको देखने को मिल जाएगा। तो मैं कहती हूँ लास्ट मई तक आपको आंसर की देखने को मिल सकता है, ठीक है, लास्ट मई तक आपको आंसर की देखने को D.El.Ed एंट्रेंस का मिल सकता है, या फिर फर्स्ट जून लेट होगा तो, नहीं तो लास्ट मई में संभावना है कि पच्चीस मई या तीस मई ऐसे करके आपके आ सकते हैं आंसर की ऑफिशियल वेबसाइट पे। उसके पहले भी संभव है, है ना, बीस मई के बाद से हम एक्सपेक्ट करेंगे क्योंकि अट्ठाईस अप्रैल को आपका परीक्षा ख़त्म हुआ है। तो आंसर की देने में मान लो कि कम से कम बीस पच्चीस दिन आपको मिलाने में भी लगते हैं, तो वो काफ़ी समय है क्योंकि ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ था तो ज़्यादा उसमें टेंशन वाली बात नहीं है। तो काफ़ी समय है बीस पच्चीस दिन, तो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि लास्ट मई में आपका आंसर की आ सकता है। और देखिए जून में आपका रिजल्ट दे दिया जाएगा। जो एडमिशन का प्रोसेस है वो आपके आ, मतलब जो आपका वोटिंग है, है ना, वोट बंद हो जाए, रिजल्ट आ जाए, जो इलेक्शंस हो रहे हैं, है ना, तो रिजल्ट जो है वो जून में आएगा और जून के बाद ही आपका एडमिशन प्रोसेस होगा। तो जून में हम लोग प्रयास में है कि आपका रिजल्ट देखने को मिल सकता है क्योंकि जुलाई से सेशन शुरू करने होते हैं, ठीक है। तो आपको जून से लेकर के जुलाई या अगस्त भी जाता है, इसमें आपको काउंसलिंग शुरू होगी, एडमिशन प्रोसेस इस महीने में चलता रहेगा जो अगस्त तक भी लेके जाया जा सकता है, लेकिन मैक्सिमम जुलाई में एडमिशन हो जाते हैं, ठीक है।
अगर हम बात करते हैं अगर हम बात करते हैं कि documemts आपके क्या-क्या रखने चाहिए, documemts क्या-क्या रखने चाहिए, फिर हम लोग कॉलेज पे बात करते हैं, ठीक है। कॉलेज पे बात करेंगे कि कौन से कॉलेज में कितनी सीटें हैं सरकारी, प्राइवेट, और कहाँ तक आपको कितनी सीटें मिल सकती हैं, कितने आपको सुरक्षित फील करना चाहिए। तो सबसे पहले पहले documemts की बात करेंगे, ठीक है। कि documemts में देखो बेसिक जितने भी documemts हैं वो तो आपके पास होने ही चाहिए, ठीक है। बेसिक जितने भी documemts हैं वो आपके पास होने चाहिए। जैसे कि आ, मैं कहूँगी कि टेंथ के जितने भी documemts हैं, टेंथ है ना, चाहे वो टेंथ में आपका क्या हो, मार्कशीट हो, है ना, या सर्टिफिकेट हो, सर्टिफिकेट, क्योंकि टेंथ एकदम बेसिक होता है हर चीज़ के प्रमाण पे, ठीक है। तो टेंथ की अगर बात करें तो टेंथ का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, मार्कशीट होनी चाहिए, ठीक है, मार्कशीट होनी चाहिए। उसके बाद आपका टेंथ का एडमिट कार्ड अगर आपके पास हो तो वो भी अच्छा है, रखेंगे, लेकिन ज़्यादा ज़रूरी है सर्टिफिकेट और मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। फिर सेम टू सेम अगर हम ट्वेल्थ की बात करें, है ना, और जो बच्चे ग्रेजुएशन के बेस पे फॉर्म भरे हैं उनको ग्रेजुएशन के भी सर्टिफिकेट और मार्कशीट तैयार रखने चाहिए। जिन्होंने अपने क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएशन डाला हुआ है, मैं उनकी बात कर रही हूँ, ठीक है। बाकी ये तो इंटर बेस पे है तो इंटर तो सबको ही चाहिए, लेकिन जिसने अपने बेस पे मतलब ग्रेजुएशन डाला है तो ग्रेजुएशन के भी वो लोग तैयार रखेंगे। तो टेंथ और ट्वेल्थ के मार्कशीट और आपको क्या होने चाहिए, सर्टिफिकेट आपके पास होने चाहिए। नहीं है तो आप लोग निकाल लीजिएगा। देखिए इस ईयर के जो बच्चे हैं, जैसे पुराने बच्चों को तो उनका सर्टिफिकेट मिल जाता है, लेकिन जो रिसेंट है जैसे दो तीन साल पहले तक के बच्चे हैं उनको सर्टिफिकेट नहीं मिलता है। तो उनको ना क्या एडमिट कार्ड अपना एडमिट कार्ड एडमिट कार्ड रखना चाहिए, ठीक है। और टेंथ में भी आपको एडमिट कार्ड रखना चाहिए। जिन बच्चों के पास सर्टिफिकेट नहीं है या फिर सर्टिफिकेट इशू है तो कोई दिक्कत नहीं है, और नहीं है मान लो आने वाला है तो आप अपने कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी जहाँ से भी आपने दिया है, कॉलेज से ही आपको ट्वेल्थ के मिलेंगे, तो आप वहाँ से सर्टिफिकेट निकाल लीजिए जहाँ से भी आपने किया हुआ है। अभी आपके पास समय है इसीलिए बता दिया जा रहा है। इसके बाद देखिए लास्ट में जो आपने ट्वेल्थ के अगर ट्वेल्थ बेस पे आपने फॉर्म भरा है तो चूंकि अगर एडमिशन के पहले आप दूसरे कोर्स में एडमिशन जाओगे तो आपको सीएलसी लेना पड़ेगा। सीएलसी क्या होता है? कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट होता है। क्या होता है? कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट। माइग्रेशन मत लीजिएगा, ठीक है। लिविंग सर्टिफिकेट आपके पास ये होना चाहिए कि आप कॉलेज को छोड़ रहे हैं। तो एडमिशन के टाइम सीएलसी की बहुत मांग होती है, बिना सीएलसी के एडमिशन लोग नहीं लेते हैं। तो ये टेंथ और ट्वेल्थ क्योंकि पुराने documemts हो जाते हैं तो लोग इस पर ध्यान नहीं देते हैं, ये बेहद आपके पास होने ज़रूरी हैं।
ठीक है। इसके बाद हम D.El.Ed एंट्रेंस की बात करेंगे, जो कि D.El.Ed एंट्रेंस में अब तक के आपने, अ, आपको मिले होंगे, है ना। D.El.Ed एंट्रेंस के जो भी अब तक आपने लिए होंगे, फॉर्म अप्लाई से लेकर फॉर्म का जो प्रिंट आउट होता है वो भी, हालाँकि उसका ज़रूरी उतना नहीं होता है, लेकिन है तो अच्छी बात है। तो D.El.Ed एंट्रेंस में इसका एडमिट कार्ड आपके पास होना चाहिए। एडमिट कार्ड लिखा हुआ रहता है जब इशू करता है कि आपको एडमिशन टाइम इन एडमिट कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी, तो वहाँ दिखाना होगा, ठीक है। फिर अगर आपको जो मार्कशीट शो करेगा, है ना, जैसे आपका मार्क्स आएगा तो मार्कशीट शो करेगा, तो वो मार्कशीट आपको डाउनलोड उसका प्रिंट आउट रख लेना होगा। तो ये दो चीज़ें होगी। फिर जब आपका एडमिशन प्रोसेस के टाइम पे इन documemts लगेंगे तो उस टाइम पे आपको कॉलेज अलॉट भी कर दिया रहेगा, ठीक है। ऑनलाइन ही कॉलेज अलॉट हो जाएगा। तो कॉलेज अलॉट का जो स्लिप होगा, कॉलेज जो अलॉट का, अ, स्लिप होगा ना, जो आपको कॉलेज अलॉट किया होगा उसका स्लिप देगा ऑनलाइन, तो कौन सा कॉलेज मिला उसकी स्लिप आपके पास, उसका भी प्रिंट आउट करा कर रख लीजिएगा। तो ये सब तो हो गया। फिर, अ, जो आपने फ़ी पेमेंट किया है, जितने भी फ़ी पेमेंट किए हैं आपने, फ़ी पेमेंट की स्लिप भी आप रखिएगा, वहाँ पर इसको भी मांगा जाता है। तो D.El.Ed एंट्रेंस में आपको एडमिट कार्ड, मार्कशीट जब आ जाएगा तब कॉलेज अलॉट स्लिप और फ़ी पेमेंट जितने भी आपने किए हैं उसका रसीद आप रखिएगा। इसके बाद आपके documemts कौन-कौन से हो गए, तो इसके बाद आपके documemts हो जाते हैं, जैसे कि, अ, हम बात करते हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट, है ना, कास्ट, कास्ट सर्टिफिकेट जिस भी कास्ट से आपने लगाया हुआ है वो तो होना ही चाहिए, नहीं तो आपको फिर जनरल से, अ, मतलब परीक्षा का वो काउंट किया जाएगा कि आप जनरल से हैं। डोमिसाइल, डोमिसाइल यानी कि रेसिडेंस सर्टिफिकेट, ठीक है। डोमिसाइल का मतलब हो गया आपका रेसिडेंस सर्टिफिकेट, तो डोमिसाइल आपके पास होना चाहिए, यानी निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है। यहाँ जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो बच्चे ई डब्ल्यू एस से हैं, ई डब्ल्यू एस से हैं, तो उनको अपना इनकम, है ना, इनकम और, अ, ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट दोनों अपना रखना चाहिए, है ना, वो वहाँ पे मांगा जाएगा तो वो दिखाएँगे। साथ ही साथ आधार कार्ड नेसेसरी ही है, अभी तक तो आप लोगों ने आधार कार्ड का इम्पोर्टेंस समझ लिया होगा, तो ये ज़रूरी है वहाँ एडमिशन टाइम पे, ठीक है। उसके बाद 5 फ़ोटो लगती है, है ना, फ़ोटो भी अपना रखिएगा, रिसेंट की फ़ोटो। और जो आपने फॉर्म सबमिट किया था, मैंने शुरू में ही बोला, तो फॉर्म सबमिट का प्रिंट ज़रूर निकाल लीजिएगा। अगर खुद से भी किया है तो उसका प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा, ठीक है। और नहीं किया है तो साइबर वाले से बोलिएगा निकाल करके दे, क्योंकि अभी आपके डैशबोर्ड पे फॉर्म का प्रिंट आउट होगा। अगर किसी ने नहीं निकाला है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, लॉगिन कीजिएगा और डैशबोर्ड पे आपको क्या मिलेगा, आपका फॉर्म का प्रिंट आउट मिल जा, मतलब पीडीएफ मिल जाएगा, उसको प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें हो गई आपकी। अब देखिए ये जो कट ऑफ मैंने बताया है उसके बाद ये जो एक्सपेक्टेड डेट्स हैं कि कहाँ तक हमारा कौन कौन सा प्रोसेस हो सकता है, वो एक अप्रॉक्स वैल्यू आपको दिया है मैंने। आ, हो सकता है थोड़ा इधर उधर हो जाए। और documemts में आपको बेहद ज़रूरी है ये सारी चीज़ें, अगर नहीं है तो ज़रूर इसको आप कर लो, है ना, क्योंकि बहुत बाद में कम समय हो जाता है, बहुत बच्चे ये सब बनवा ही नहीं पाते हैं। अब देखिए सीट्स की बात करें, ठीक है, कॉलेज की सीट्स की बात करें तो कॉलेज में आपको पता है कि कॉलेज उन्हीं को मिलेगा जिनका नंबर अच्छा होगा, क्योंकि इस बार जो फॉर्म गिरे हैं, है ना, फॉर्म फॉर्म गिरे हैं अप्रॉक्स सात लाख के करीब में, छः लाख नब्बे हज़ार के करीब में, यानी कि सात लाख के, है ना, करीब है, अप्रॉक्स है, ठीक है। तो सात लाख के करीब आपका फॉर्म है और कॉलेज की संख्या जो है आपकी टोटल कॉलेज जो है वो कितनी है, मतलब सीट्स हम बात करेंगे, कॉलेज नहीं बात करेंगे, सीट्स बात करेंगे। तो आपको मालूम है कि आपकी जो कॉलेज में सीट है वो इकतीस हज़ार है ना, इकतीस हज़ार सात सौ आपकी टोटल सीट है। अब बताओ इकतीस हज़ार सात सौ में कंपटीशन तो थोड़ा टफ जाएगा ही, लेकिन पढ़ने वाले बच्चों के लिए कंपटीशन उतना ही रहता है, ठीक है, उतना ही रहता है। तो तीस हज़ार सात सौ आपके टोटल सीट है, इकतीस लिख दिया, तीस लिखिए, तीस हज़ार सात सौ तक, जिसमें कि गवर्नमेंट जो सीट है, गवर्नमेंट जो सीट है अप्रॉक्स आपका इक्यानवे सौ है, थोड़ा सा घटा ही है, है ना, बढ़ा नहीं है। और प्राइवेट आपका कितना है, तो इक्कीस हज़ार छः सौ के करीब में है, इक्कीस हज़ार छः सौ यानी साढ़े इक्कीस हज़ार के अप्रॉक्स में है। तो गवर्नमेंट कॉलेज के लिए नौ हज़ार बच्चे जो अच्छे मार्क्स लाएंगे उन्हीं को एडमिशन मिलेगा और बाकी तो जो बच्चे बचेंगे उनको प्राइवेट कॉलेज ही मिलेगा। तो इस सीट पे ना प्राइवेट कॉलेज के लिए आपको पासिंग मार्क चाहिए होता है। अगर पासिंग मार्क है और बढ़िया से काउंसलिंग की आपने तो आपको क्या करना होगा ना कि आपको मिल सकता है प्राइवेट कॉलेज। और ये पासिंग मार्क्स जनरल हैं, है ना, जनरल के हैं आप लोग या फिर ओबीसी के हैं जिसमें बीसी वन और ईबीसी दोनों आ जाता है, या ईडब्ल्यूएस के हैं, तो आपको थर्टी फाइव परसेंट नंबर यानी कि बयालीस नंबर लाना है एक सौ बीस नंबर में से, ठीक है। और एस सी एस टी या पी एच कैंडिडेट है, ठीक है, तो उनको ना तीस परसेंट नंबर लाना है, यानी कि उनको छत्तीस नंबर लाना है। तो देखिए प्राइवेट कॉलेज उनको मिलेगा जो बयालीस के ऊपर रहेंगे और जो छत्तीस के ऊपर अपनी कैटेगरी वाइज रहेंगे। अगर इससे नीचे हैं तो आपको कोई कॉलेज नहीं मिलेगा।
लेकिन अगर बढ़िया से काउंसलिंग करते हैं, मान लो 50 नंबर भी है, 55 नंबर भी है, तो आपको इसके आधार पे प्राइवेट कॉलेज ज़रूर मिल जाएगा, ठीक है। ये प्राइवेट कॉलेज इसके आधार पे आराम से मिल सकता है। बाकी गवर्नमेंट के लिए मैंने ऊपर के Cut off बता दिए हैं और प्राइवेट के Cut off आपके सामने है, है ना। इसमें वेरी करता रहता है, जैसे आप अच्छी काउंसलिंग करोगे तो आपको कॉलेज मिल भी जाता है। बहुत बच्चों को काउंसलिंग करने नहीं आता तो कॉलेज नहीं मिल पाता। तो चलिए, हम लोगों ने यहाँ तक की बहुत अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखी है ना। तो सभी लोग जो लोग भी जुड़े हुए हैं चैनल से, वो लोग अपनी इस तैयारी को आगे रखेंगे, अपने नंबर के हिसाब से डॉक्यूमेंट documemts रेडी रखेंगे और टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सारे documemts अभी बनवा के रख लीजिए। देखिए, बहुत बच्चों का ना ई डब्ल्यू एस एक्सपायर हो गया होगा, ठीक है, मार्च में, तो वो ई डब्ल्यू एस नया बनवा लेंगे, ठीक है। ई डब्ल्यू एस क्या करेंगे, नया बनवा लेंगे, क्योंकि मार्च 31 मार्च के बाद ई डब्ल्यू एस एक्सपायर हो जाता है। आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप बना लो वो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखना है। बाकी तो हम लोग आपको फिर से अ, अपना समय समय पर आपको इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। तब तक के लिए Become Teacher चैनल से जुड़े रहिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ Become Teacher एप्लीकेशन के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को भी आगे बढ़ा सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, take care all of you.